कलमेश्वर तहसील की ग्राम तिष्टी की हर गली में गंदगी फैली हुई है। गांव में ग्राम पंचायत प्रशासन की लापरवाही से नालियां गंदगी से भरी पड़ी है। इससे संक्रामक बीमारियां भी फैल रही है, जिससे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है।
देश में स्वच्छ भारत मिशन योजना के तहत गांव एवं शहरी क्षेत्रों को गंदगी से मुक्त साफ स्वच्छ रखने के प्रति शासन द्वारा पानी की तरह पैसा बहाया जा रहा है। इसके बावजूद गांव में बजबजाती नालियां सफाई व्यवस्था की पोल खोलती नजर आ रही है। ग्राम पंचायत तिष्टी के अधिकतर मोहल्ला साफ सफाई के मामले में फिसड्डे साबित हो रहे हैं, जहां गांव के कई इलाके कचरा घर में तब्दील हो गए हैं। नालियों का पानी सड़क पर बह रहा है, जिससे राहगीरों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं नालियों का गंदा पानी जो सड़क पर वाहन चालकों के लिए भी मुसीबत का सबब बन रहा है। गांव के प्राथमिक विद्यालय के सामने वह हर जगहों पर गंदगी का आलम है, जिससे गांव में बड़ों के साथ बच्चों में भी संक्रामक बीमारी फैलने का डर बना हुआ है। गंदगी के कारण गांव में मच्छरों का आतंक बढ़ गया है। गांव वाले मच्छरों से बचने के लिए पंखा, मच्छरदानी, धुएं का प्रयोग कर रहे हैं। मच्छरों की तादाद इतनी बढ़ गई है कि इन दिनों में भी पूरे गांव के घरों में भिनभिनाते रहते हैं। ग्रामीण गंदगी के बीच रहने को मजबूर है। गांव के ग्रामीणों में कुछ दिनों से डर का माहौल सा बना हुआ है। पंचायत द्वारा किसी प्रकार की दवाई की छिड़काव गलियों में नहीं कराया जाता। संक्रामक बीमारी डेंगू, मलेरिया जैसे गंभीर बीमारी कुछ ग्रामीणों को होने की जानकारी ग्राम निवासी सुनील ठाकरे द्वारा दी गई। BCN news के लिए सिल्लेवाड़ा से मयूर तिरपुड़े की रिपोर्ट।